नमस्कार, स्वागत है आप सभी का JJN News में। मैं हूं आपके साथ रेनू सुनीता। हल्द्वानी के आर्य समाज में भारत विकास परिषद काठगोदाम ने कोरोना वैक्सीनेशन को लेकर अपने आठवें वैक्सीनेशन CAMP का आयोजन किया, जहां 300 से अधिक लोगों ने कोविड 19 का अपना पहला टीका लगवाया। बता दें कि कोविड 19 को लेकर जहां हल्द्वानी के विभिन्न कोविड सेंटरों में भीड़ लग रही है, तो वहीं राज्य सरकार ने 5 सितंबर तक राज्य के सभी लोगों को प्रथम डोज लगाने की अवधि रखी है, जिसको लेकर वैक्सीनेशन सेंटर में 18 से 45 साल के युवाओं की अधिक भीड़ लग रही है। भारत विकास परिषद के लोगों का कहना है कि वैक्सीनेशन को लेकर अब उनकी संस्था ग्रामीण क्षेत्रों में भी CAMP का आयोजन करेगी। उनका कहना है कि जिन लोगों ने कोविड 19 को लेकर अपना रजिस्ट्रेशन नहीं किया है, ऐसे लोगों का भारत विकास परिषद रजिस्ट्रेशन कर उन्हें कोविड 19 का टीका लगाने का कार्य करेगी।
देखिए, भारत विकास परिषद सेवा के कार्य हमेशा करता रहा है और ये जो भारत की भारत सरकार की तरफ से वैक्सीनेशन चल रहा है, इसमें हम अपना सहयोग दे रहे हैं। आज के दिन में ये काठगोदाम शाखा भारत विकास परिषद की इसका आठवां CAMP है और आज ये हमने आर्य समाज हल्द्वानी में लगाया है। यहाँ के करीब 300 लोग इसमें लाभान्वित हो चुके हैं अभी तक और हम ये समझते हैं कि शायद हो सकता है संख्या अभी और।
तो फिलहाल इस खबर में इतना ही। आप देखते रहिए JJN News. नमस्कार।